नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने पढ़ाई में व्यस्त होंगे। दोस्तों आज का यह जो टॉपिक है हम लोग का बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, जिसमें कि आपको सिखाया जाएगा कि रिजल्ट का प्रतिशत कैसे निकाला जाता है। जैसे आप कभी मैट्रिक पास करते हैं या इंटर पास करते हैं या फिर कभी भी स्कूल में टेस्ट वगैरह लगाते हैं तो वहाँ पर आपका जो नंबर आता है तो उसको प्रतिशत में दिखाना पड़ता है, प्रतिशत निकालना पड़ता है। तो उसका प्रतिशत कैसे निकालेंगे उस चीज़ को आज समझने वाले हैं। इसलिए आप वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक अच्छे तरीके से समझ लीजिए, देख लीजिए, ताकि आपको दिक्कत नहीं हो। ठीक है, अगर यदि अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल कलर का बटन दिया हुआ है उसे दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन को भी दबा के रखिए, ताकि जब भी मैं इस तरह का नॉलेजफुल वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। नंबर एक में दिया हुआ है कि पूर्णांक हम लोग का दिया हुआ कितना, पाँच सौ, यानी कि टोटल जो एग्जाम हो रहा है वो कितना का हो रहा है, पाँच सौ का हो रहा है। और आप जो प्राप्त किए हैं वही स्टूडेंट है जो कि प्राप्त किया कितना, तीन सौ पचास का प्राप्त किया है, पाँच सौ में से तीन सौ पचास लाया है। तो इसका प्रतिशत कैसे निकालेंगे कि कितना प्रतिशत वो प्राप्त किया है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, जब भी प्रतिशत में प्राप्तांक निकालना हो, प्रतिशत में प्राप्तांक निकालने के लिए जितना आप नंबर लाए हैं उसको क्या करेंगे, ऊपर रख लेंगे, ऊपर, ठीक है, ऊपर रखेंगे और जितना का एग्जाम हुआ उसको नीचे रखेंगे। पाँच सौ है तो पाँच सौ कर दिए। चूँकि प्रतिशत में लाना है तो हम लोग को क्या करेंगे, एक सौ में गुणा कर देंगे, एक सौ से यहाँ पर गुणा कर देना है। ठीक है, अब क्या होगा, यहाँ देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, यह जीरो से जीरो कट जाएगा, बचा क्या, नीचे में पाँच बचा हुआ है, ऊपर में बचा हुआ है तीन सौ पचास। तो इस पाँच से आसानी से सबको काट देंगे। पाँच से काटिएगा तो पाँच सत्या पैंतीस, सात बार में कट गया, एक जीरो था तो एक जीरो बैठा दिए, तो कितना प्रतिशत आ गया, तो सत्तर प्रतिशत आ गया। इस तरह से आसानी से हम लोग इसको निकाल सकते हैं। लास्ट में अभी आपको ट्रिक भी बताया जाएगा कि कैसे इसको ट्रिक के द्वारा तुरंत निकाला जा सकता है। चलिए दूसरा नंबर में समझते हैं। दूसरा नंबर में भी सेम सवाल है। टोटल जो पूर्णांक है, टोटल जो एग्जाम हुआ है कितना का हुआ है, पाँच सौ का हुआ है। अधिकतर आजकल पाँच सौ का ही होता है किसी भी बोर्ड में, है ना, पाँच सौ का होता है, इसलिए पाँच सौ का एग्जाम्पल लेकर के आपको समझाया जाता है। यहाँ पर देखिए, और प्राप्तांक कितना है, तो चार सौ बीस। तो चार सौ बीस नंबर लाया है कोई स्टूडेंट, तो यहाँ पर कह रहा है प्रतिशत निकाल करके दिखाइए। तो प्रतिशत में अगर यदि हम लोग निकालना चाहेंगे, आपको भी तुरंत बताया गया, तो जितना नंबर लाया है तो उसको ऊपर में रखेंगे और कुल एग्जाम जितना का एग्जाम हुआ उसको नीचे रख लेंगे। तो नीचे रख लेंगे, पाँच सौ का एग्जाम हुआ है तो पाँच सौ को नीचे रख। प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करते हैं हम लोग, एक सौ से गुना करते हैं, एक सौ से गुना कर दिए। अब देखिए यह जीरो से जीरो कट जाएगा, फिर इस जीरो से इस जीरो कट जाएगा, नीचे बचा क्या, यहाँ पर सिर्फ पाँच बचा हुआ है, ऊपर में चार सौ बीस बचा हुआ है। तो पाँच सौ से सॉरी पाँच से काट देंगे चार सौ बीस को, तो पाँच अट्ठे चालीस होता है, चूँकि बयालीस नहीं आएगा पाँच का पहाड़ा में, पाँच अट्ठे चालीस बच गया दो, दो और इधर जीरो बचा हुआ, मिलके बीस बन जाएगा, तो पाँच चौके बीस, एट्टी फोर परसेंट इसका नंबर आ गया।
ठीक है, यह आपका आंसर हो गया। इसके बाद देखिए आपको इसका एक शॉर्ट ट्रिक भी बताया जा रहा है, जो कि आप तुरंत भी किसी भी विद्यार्थी का प्रतिशत मान आप निकाल सकते हैं। ट्रिक में क्या होगा, जैसे कितना नंबर लाया है, 500 में से 350 लाया है, ठीक है, 500 में से 350 लाया है। टोटल आजकल जो सब्जेक्ट होता है वो पाँच ही सब्जेक्ट का एग्जाम होता है, ठीक है, पाँच सब्जेक्ट का एग्जाम होता है। तो क्या करेंगे, यहाँ पर जितना नंबर लाया है उसको लिख लीजिए ऊपर में, और जितना सब्जेक्ट है तो पाँच सब्जेक्ट का ही एग्जाम होता है, तो उस पाँच से क्या करेंगे, भाग दे देंगे। पाँच से जब भाग दे दीजिए, पाँच सत्तर पैंतीस सत्तर प्रतिशत, ये आपका शॉर्ट ट्रिक हो गया, जो कि आपको तुरंत इसका आंसर निकल जाता है, ठीक है। उसके बाद इसमें भी उसी तरह से कर सकते हैं, 500 में से 400 कितना लाया, 20 लाया है, तो 420 को यहाँ लिख दीजिए और कितना से 5 से भाग दे दीजिए, आपका निकल जाएगा 84%, ठीक है, 84% इस तरीके से निकल गया। तो इस तरीके से भी आप निकाल सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के इस वीडियो से आपको बहुत अच्छा जानकारी मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि जब भी मैं इस तरह का वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।